ये Camera acting Kya hai, कैमरे के सामने कैसे एक्टिंग करते हैं, कैमरा एक्टिंग क्लासेस क्या है, इसी के पीछे भागे पड़े हो और तुम्हें पता नहीं चल पा रहा है कि कैसे आप कैमरे के सामने एक्ट करोगे। यही सबसे बड़ा मुद्दा बन जाता है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आज आपके लिए इतनी प्यारी वीडियो लेकर आ रहा हूं, इतनी मस्त वीडियो लेकर आ रहा हूं, how to act in front of camera. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। घर बैठ के आज, चाहे आप अपने घर में, देश में, कहीं पर भी किसी कोने पर बैठे होंगे, आज ये टॉपिक मैं आपको समझा के ही उठूंगा, ठीक है। तो पूरी वीडियो ध्यान से देख लेना, पॉइंटों में एक एक चीज को नोटिस करते हुए चलना। जी हाँ, आप कहां जुड़ चुके हैं? Natyaved एक्टिंग रिसर्च सेंटर पर, मेरे यानी Krishna raj के साथ में। जी हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं यार दोस्तों ना, तो बनता है यार तुम्हारा, बनता है, सब्सक्राइब करो यार, है ना, ठीक है। तो भाई पूरी वीडियो को ध्यान से देखना। बात करते हैं इसी टॉपिक पर कि आप कैमरे के सामने किस तरीके से एक्ट करेंगे या अभिनेता, क्योंकि अभिनेता की सबसे, एक्टर की सबसे बड़ा इशू यही है, जैसे ही ये कैमरे को देखता है एक्टर ना, उसकी हवा खराब हो जाती है। उसे लगता है ये कैमरा नहीं कोई एटम बॉम्ब लगा दिया है भाई, या फिर कोई सामने स्ट्रेट गन लेकर खड़ा हो गया है। उसके सामने ऐसा लगता है कि तुम आतंकवादी, तुम इंसान हो और सामने कैमरा जो है वो आतंकवादी है। अरे नहीं यार, समझते हैं, आज कैमरे को पहले समझते हैं, उसके बाद बात करेंगे, ठीक है। तो भाई स्किप मत करना, तभी समझ में आएगा, मैं बता रहा हूं, पूरी वीडियो ध्यान से देखना, ठीक है। तो समझते हैं यार, पहली बात समझते हैं कि ये कैमरा है क्या और ये कैमरा आया कहां। जहां तुम बात करते हो अभिनय की कि सर कैमरा एक्टिंग सीखनी है, कैमरा, तो समझो कैमरे की बात करते हो, कैमरे का आविष्कार मेरे दोस्तों कब हुआ? 1816 में, याद कर लो। और भाई किसने किया ये भी पता कर लेते हैं। जोसेफ नाम के एक प्राणी थे, उन्होंने इसका आविष्कार किया। देखो इस पर मैं एक अलग से वीडियो लेकर आऊंगा यार, बहुत मजेदार ये भी टॉपिक है, क्योंकि कैमरा कैसे बना, किस तरीके से बना, जरूर जानेंगे। लेकिन आज का टॉपिक है हमारा कि कैमरे के सामने हम एक्टिंग कैसे करें। तो भाई इसी पर बात करते हैं, कब बना था ये? 1816, याद कर लेना भाई, क्योंकि तुम एनएसडी में या एफटीआई में कभी भी एग्जाम दे रहे होगे तो तुम्हें हो सकता है ये क्वेश्चन आ जाए, ठीक है। किसने करा था? जोसेफ ने, ठीक है। तो बात करते हैं कि आप कैमरे के सामने एकदम साधारण तरीके से एक्टिंग कैसे कर सकते हैं। तो यार एक्टिंग को समझने के लिए, कैमरे को समझने के लिए सबसे बड़ी चीज समझते हैं यार, कैमरा काम कैसे करता है, कैमरा होता क्या है। कैमरा क्या है? एक लेंस है, बराबर। कैमरे को अच्छे, जितने अच्छे फिल्म मेकर हुए हैं उसने इस लेंस का इस्तेमाल इससे कनेक्ट करते हुए ही बनाया है। जिस तरीके से हमारी ये आंखें कैप्चर करती हैं सीन को, किसी फोटो को, किसी पिक्चर को, उसी तरीके से ये एक डिवाइस कैप्चर करी गई, वो धीरे-धीरे इवॉल्व हो गई, ठीक है। आज इतने सारे इफेक्ट्स आ गए, इतना बढ़िया बढ़िया टेक्नोलॉजी में आ गए कैमरा, लेकिन कैमरे को अगर आप समझोगे तो कैमरा एक लेंस है। जिस तरीके से कैमरा, मतलब तुम अगर बात करें ये आंखें है ना, आंखों में भी तो एक लेंस है ना, ये भी तो चीजों को देख रही है ना, तो इसी तरीके से कैमरे के अंदर एक लेंस है। तो जितने तुम कंफर्टेबल अपने रिलेशन में होते हो, दोस्तों के साथ में होते हो, उनके उन क्यों होते हो उनके साथ में? क्योंकि उनके साथ में तुम्हारे दिमाग में ये लेंस नहीं घूम रहा है, उनसे तुम इतना यूज टू हो चुके हो। तो अगर कैमरे पर काम करना है तो दोस्तों यार इस कैमरे को दोस्त बनाना पड़ेगा, इस लेंस को अपना दोस्त बनाना पड़ेगा। ये जो आंखें हैं इसे चुराओ मत, इससे भागो मत, इसको बिल्कुल अपनाओ, ठीक है। तो पॉइंटों में बात करते हैं, पहला पॉइंट समझते हैं, बी नेचुरल। ये क्या कहता है? बी नेचुरल, ठीक है। सभी लोग कहते हैं कि कैमरा एक्टिंग नेचुरल एक्टिंग होनी चाहिए, नेचुरल एक्टिंग होनी चाहिए। तो समझते हैं नेचुरल क्यों होनी चाहिए, बराबर। देखो थिएटर में मैं अगर अपनी बात करूं तो मैं जब, जब एक्टिंग में आया, और तुम में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे, जब मैं एक्टिंग में आया तो पहला ऑडिशन मैंने दिया बरेली के अंदर, और बरेली के अंदर मुश्ताक काक करके जिनकी बहुत फेमस एक्टर हैं, आ, मेरी एक टांग वेलकम में जो है ना, तो उनके सामने दे रहा, क्योंकि उस समय एक्टिंग एक्टिंग पता नहीं थी, हमें तो लगता था खाली लाइनें पढ़ो और रटो और हो जाएगा कुछ, ठीक है। तो हमने वही काम किया जैसे तुम करते हो यार, तो उसमें सब इमोशन इमोशन ढूंढ डाले हमने। उसके बाद जैसे हमसे बोला गया, उसके बाद हमने जैसे मुंह खोला, तर, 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 अरे सब बोल डाला भाई, सब कर दिया कैमरे के सामने। तो वो बोला, उनका जो असिस्टेंट था वो बोला, अरे यार कृष्णा इधर आओ। मैंने कहा हाँ बताइए सर। तो बोला कि कृष्णा अभी तुम्हें ना एक्टिंग नहीं आती है, आप ना थिएटर जाके सीखो, वहां से अभिनय सीखो, तब जाके आप जो है एक्टिंग सीख पाओगे। मैंने कहा यार बात तो सामने वाला बंदा सही कह रहा है यार, बिल्कुल सही कह रहा है यार, इसका मतलब थिएटर ज्वाइन करना चाहिए, थिएटर बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अपन चल दिए कहाँ, थिएटर में। चार साल निकल गए, बढ़िया इंस्टीट्यूट से पढ़ लिए। चार साल निकलने के बाद वो भाई साहब फिर मिलते हैं मुझे दिल्ली में। मैंने फिर ऑडिशन दिया, फिर क्या करा, अरे जैसे ही उन्होंने कहा कैमरा रोलिंग एक्शन, मुझे दिख गया वो कैमरामैन डीओपी जो था। तो जैसे ही उन्होंने बोला कैमरा रोलिंग एक्शन, मैंने स्टार्ट करा, ये मेरा धनुष। बोले भाई रुक जाओ, ये थिएटर वाली एक्टिंग नहीं चाहिए। मैं तो पगला गया, मैंने कहा मैं तो उस दिन मर जाता, सुसाइड कर लेता, लेकिन मैंने भाई रोक लिया खुद को। मैंने कहा सुन तो लूं क्या कह रहा है। तो बोले क्या थिएटर वाली एक्टिंग नहीं चाहिए। मैंने कहा भाई चार साल पहले इसने बंदे ने बोला कि थिएटर वाली थिएटर में जाओ एक्टिंग सीखोगे जाके। आज चार साल जब मैं थिएटर में बिता के आया, उसके बाद कह रहा है कि थिएटर वाली एक्टिंग नहीं चाहिए। भाई मेरा तो समय बर्बाद हो गया, मुझसे पहले ही दिन बता देता भाई कैमरा एक्टिंग में जा, चले जाओ। ना तो उसे इतना समझ थी और ना ही मुझे इतनी समझ आई कि यार वो कहना क्या चाह रहा है। तो कैमरे के सामने बहुत बार यही बोला जाता है कि बी नेचुरल। तो ये बी नेचुरल क्या है, इसमें जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो आती है वो है ऑथेंटिसिटी, अब ये क्या होती है बी नेचुरल के अंदर, समझ रहा इस टॉपिक को ध्यान से। इसके अंदर क्या आती है ऑथेंटिसिटी, मतलब यूनिकनेस जो तुम्हारे पास है। क्योंकि मैं हर बार हर वीडियो में हर स्टूडेंट को एक ही बात समझाता हूं, जो तुम कर सकते हो बेटा वो मैं भी नहीं कर सकता, तब नहीं कर सकता जब तुम अपने सिस्टम को समझ जाओगे, बराबर। तो यूनिकनेस, तुम्हारी एक यूनिकनेस जरूर होगी जो तुम्हें कैमरे के सामने इस इंडस्ट्री में या फिल्म के सामने प्रोत्साहित कर रही होगी, चाहे तुम्हारा ह्यूमर हो, कॉमेडी हो, कुछ भी हो, कुछ भी हो, कोई एक यूनिकनेस हो सकती है। उस यूनिकनेस को ढूंढ लो, पकड़ लो और नेचुरल तौर पर जैसे बातचीत करते हो, जैसे हम नॉर्मल बातचीत करते हैं वैसे बातचीत करेंगे यार, बिल्कुल। और अगर जब तक, जब तक कैरेक्टर की डिमांड ना हो तब तक आप कैरेक्टर को एग्जरेट मत करो। मतलब कहते हैं ना कि अरे यार ओवर एक्टिंग कर रहा है, नहीं, राजपाल यादव बहुत अच्छे एक्टर है यार और बहुत ओवर करते हैं, लेकिन इतने बिलीफ के साथ में करते हैं, इतने बिलीफ के साथ में करते हैं, बिलीफ दिला देते हैं, हमें लगता है यार ये किरदार ही ऐसा है। तो ओवर एक्टिंग जैसा शब्द भी होता ही नहीं है मेरी डिक्शनरी में, तो मुझे तो आज तक कहीं मिला नहीं जहां तक मैंने पढ़ा, ठीक है, ज-, जिस जितनी भी किताबें मैंने पढ़ ली, तो समझ में आया बी नेचुरल। अब बी नेचुरल को रह-, रखने के लिए बहुत सारी अलग-अलग विभिन्न प्रकार की एक्सरसाइजेस हैं, ठीक है, जो शायद मैं अभी यार यहां पर नहीं करवा सकता वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। लेकिन बी नेचुरल समझ में आया, जैसे तुम हो उतने ही साधारण तरीके से, कुछ नहीं करना है, बातचीत करनी है, बस हो गया काम। नहीं भाई कुछ नहीं करना है, मतलब कुछ कर दूं, वो जो चुल है वो आपके नेचुरलिटी को खत्म कर देगी। कोई भी ऑडिशन बना लो, चाहे तुम कोई भी ऑडिशन देख लेना, जैसे ही तुम्हारे अंदर चुल्ल पैदा हुई, कुछ कर दूं, कुछ कर दूं, खत्म, फिनिश। दिखाने के लिए कुछ मत करो। जैसे ये आंखें, ये कैमरा जो है ये किसी की आंख है, इससे बातचीत करो यार, कैसे हो यार, बातचीत करो यार। अब इसे तुम अगर इंप्रेस करने की कोशिश करोगे तो सामने वाला बंदा जिस तरीके से समझ नहीं आता है, अरे यार ये तो ब-, बिना मतलब के फर्जीवाड़ा मार रहा था, तो ये कैमरा भी उसी तरीके से पकड़ लेगा। अच्छा, नेचुरल रखने के पीछे कारण भी एक है, क्योंकि कैमरा एक ऐसी टेक्निक है जो कि शॉट्स में डिवाइड करी गई है, है ना। फिल्म मेकिंग कैसे होती है, शॉट्स में होती है, बराबर। अब कैमरा जो है वो ज्यादातर क्लोज में, तुम मूवी देख लेना, मिड क्लोज और क्लोज में ज्यादातर फिल्में चलती हैं। थिएटर लाउड इसलिए होता था क्योंकि थिएटर में दूर ऑडियंस बैठती थी, कैमरा हमारे बिल्कुल पास में है, इसलिए कैमरे में क्या करना है, क्लोज, क्लोज, जब क्लोज लगा हुआ है तो बिल्कुल आराम से बातचीत कर सकते हो। टेक्निक आराम से, माइक इतना है तो मैं इतनी ही आराम से बात कर रहा हूं, थोड़ी ऊपर नीचे बात कर लूंगा। पहले भाई समझ में आया कौन सा पॉइंट समझ में आया कि बी नेचुरल। दूसरे पॉइंट की बात करते हैं, ज्यादा पॉइंट नहीं बताऊंगा, 3 से 4 पॉइंट बताऊंगा, बढ़िया। दूसरे पॉइंट की बात करते हैं कि भाई एक्टिव लिसनिंग, ये बार बार मैं बार बार इसको मैं फोकस कर रहा हूं, एक्टिव लिसनिंग ये क्या कहता है कृष्णा सर, इसे भी समझा दीजिए। यार अगर तुम ठीक से सुन लोगे।
अगर तुम ठीक से सुन लोगे तो आधी एक्टिंग तुम्हारी हो गई, आधा काम तुम्हारा हो गया। एक्टर की सबसे बड़ी बड़ा जो इशू है वो यही है कि जैसे ही कैमरा रोलिंग एक्शन और वो एक्टिव मोड पर आ जाता है, अरे मैं कुछ कर दूंगा, अरे आज तो मैं दुनिया भर की चीजें कर दूंगा। नहीं, काम रिलैक्स रखो अपने आप को, अपने सिस्टम को रिलैक्स रखो, मजे से सुनो, रिसीव होने दो, सुनो, उसके बाद अपने आप ये सिस्टम निकाल के देगा। एक्टिव लिसनिंग, रिएक्ट अपने आप बनेंगे। दूसरा पॉइंट समझ में आया? भाई तीसरा पॉइंट क्या कहता है? तीसरा पॉइंट कहता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यूज योर आई कॉन्टैक्ट। अब ये कैमरा में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि भाई कैमरा मिड शॉट या फिर क्लोजअप में ज्यादा चल रहा होता है, ज्यादातर मूवियां इसी पैटर्न पे बन रही होती है, ज्यादातर जो शॉट, मैं ये नहीं कह रहा कि सारी पूरी पिक्चर ही ऐसी बनी है, नहीं, ज्यादा मोस्टली जो शॉट है वो इसी तरीके के डिजाइन करे जाते हैं, इसी तरीके से डीओपी बनाता है या डायरेक्टर बनाता है। तो अब क्या है, जब क्लोजअप लगाए तो वहां पर बहुत बार क्या है कि आपकी जो आंखें हैं वो एक्सप्रेस करेंगी उस सीन को, आपके स्टेटस को, आपके जेस्चर को, आपकी साइकी को, क्योंकि शॉट यहां पर लगा हुआ है। अब यहां से आप बॉडी यूज कर नहीं सकते, तो आपको अपनी आंखों पर कमांड लेकर आना ही पड़ेगा। एक्टर वही अच्छा है दोस्तों जो इन आंखों से खेल जाए। तुम कहीं पर भी देख लेना, कहीं पर भी पढ़ लेना, सबसे ज्यादा इफेक्टिव जो एक्टिंग बोली गई है वो आंखों की एक्टिंग बोली गई है। कहते हैं ना, दिल का कनेक्शन आंखों से है और दिमाग का कनेक्शन भी आंखों से है, ये तीनों आपस में मिले हुए हैं। ठीक है, आपके अंदर घबराहट होती है, आंखों पे तुरंत आ जाती है, दिमाग में कुछ और चल रहा है, आंखें अपने आप अलग-अलग तरीके से सिचुएशन में आ जाएंगी। तो भाई आंखों का इस्तेमाल अच्छे तरीके से करना आना चाहिए। इस पे ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूं, देख लेना बारह तरीके से किस तरीके से आप अपनी आंखों का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो तीसरा पॉइंट समझ में आया। अब चौथे पॉइंट की बात करते हैं, मेंटेन योर वॉल्यूम। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार, बहुत बार एक्टर को ये समझ में नहीं आता है कि यार उसकी ऑडियंस कहां पर है। अब जैसे मैं तुमसे बात कर रहा हूं तो मेरी ऑडियंस ये है यार, ठीक है, मतलब छह इंच पर। तो अब माइक लगाया, अगर माइक नहीं भी लगा होता तो ज्यादा से ज्यादा मेरी ऑडियंस दो फीट पर होती, कैमरा इतनी दूर पर है, है ना। तो अब मैं उतनी ही वॉल्यूम रखता, बराबर। अब मैं यहां पर ये मेरा धनुष, पागल हो जाएगा, लोग बंद कर देंगे, कहेंगे अरे भैया ये क्या कर रहा है। तुम खुद ही देखो, मैं, मैं एक बात कहता हूं, ये मेरा धनुष है, धनुष अश्वत्थामा, इसको और नेचुरल कर दूं, ये मेरा धनुष है, धनुष अश्वत्थामा का, ठीक है। यहीं पर अगर माइक यहां लगा हुआ है, पकड़ रहा होगा, है ना, अब यहीं पर मैं कह दूं ये मेरा धनुष है, धनुष, क्या हो रहा है, क्यों, क्यों कर रहे हो, ठीक है। तो वॉल्यूम का यूज सही तरीके से करना सीख गए तो भाई अच्छा काम करोगे, कैमरे पर तुम्हें एक अच्छी समझ हो जाएगी। तो चौथा पॉइंट समझ में आया। पांचवें पॉइंट की बात करते हैं, ब्लॉकिंग। ये कैमरे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, थिएटर में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन कैमरे के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि शॉट जो है वो बाकायदा कैमरामैन बहुत अच्छे से लगा के एक फ्रेम बनाता है, बराबर। अब उस, उसे पता है कि फ्रेम में किस एंगल पर एक एक्टर यहां खड़ा है और एक एक्टर यहां खड़ा है, तो क्या डायमेंशन बनेगी। तुम्हें लगता है कि ब्लॉकिंग इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि ब्लॉकिंग कोई पढ़ाता ही नहीं है, है ना। तुम्हें तो लगता है कहीं पर भी आके खड़े हो जाओ, ना ना ना, जो डीओपी है, जो डायरेक्टर है, उसके दिमाग में लेंस है ना कि अगर एक एक्टर मेरा यहां बैठा हुआ है तो दूसरा आके कहां रुकेगा, उसके मुंह पे आके रुक जाएगा, यहां पर रखना है, यहां पर रखना है। तो इन दोनों के बीच का जो एंगल सेट होगा, कैमरा एंगल पर अलग हम बात करेंगे, लेकिन इन दोनों बीचों का एंगल जो सेट होगा, जो फ्रेमिंग बनेगी वो खूबसूरत तरीके से बनेगी, वो सीन को निकाल के देगी। तो ब्लॉकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्लॉकिंग मतलब मार्किंग, कि जिस पॉइंट पर आकर आपको खड़े होकर वो डायलॉग बोलना है वहीं पर बोलोगे, वरना आप फ्रेम से आउट हो जाओगे या अच्छे नहीं दिखाई दोगे या फिर गालियां पड़ेंगी, अरे यार कैसे उठा के ले आए यार, इसे ब्लॉकिंग तक की तमीज नहीं। तुमने एक्टिंग वैक्टिंग सब सीख ली, लेकिन तुमने टेक्निक नहीं सीखी है अभी दोस्तों। तो टेक्निक आज मैं सिखाऊंगा तुम्हें, ठीक है। तो बात करते हैं ब्लॉकिंग समझ में आई। ब्लॉकिंग पर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, बिल्कुल कितने प्रकार की ब्लॉकिंग होती है। यार दोस्तों इतना कुछ पढ़ने को है, मैं जब भी टॉपिक लेकर बैठता हूं मैं सोचता हूं यार तुम्हें मतलब यूट्यूब पे तो कुछ कहां से कुछ बताते ही नहीं है यार, पता नहीं यार क्यों नहीं बताते। यूट्यूब तो छोड़ो, क्लासेस में तक नहीं बताते हैं यार कितने प्रकार की ब्लॉकिंग होती है। तुम जो भी लोग यहां पर वीडियो देख रहे हो, मैं फैक्ट बोल सकता हूं तुम्हें यह भी नहीं पता होगा, बल्कि तुमने कोर्स कर रखा होगा, क्योंकि तुमने खुद सोचा नहीं, खुद खोजने की चाह नहीं तुम्हारे अंदर, और कोई बताता नहीं है। अरे भाई सब बता दोगे तो अगली बार वर्कशॉप में कैसे एडमिशन लोगे? वो जो दो महीने में सीखने वाला काम था वो छह महीने में कैसे सिखाया जाएगा, पैसे कैसे लिए जाएंगे तुमसे, लाखों रुपए कैसे बनाए जाएंगे? भाई खेल है भाई, खेल है, ठीक है। तो भाई अगला पॉइंट ब्लॉकिंग समझना है। ब्लॉकिंग मतलब मार्किंग। मार्किंग जिस पॉइंट पर, जिस फ्रेम पर आपको आना है, जिस तरफ लुक देना है। अगर यहां पर लुक बोला गया है, यहां पर देख के बोलना है, तो आप चाहे आप कैरेक्टराइजेशन में हो, चाहे आप कुछ भी करो, लेकिन आपको यह पता होना चाहिए मैं जितनी बार आऊंगा इतनी बार यहीं देखूंगा, जितनी बार लौट फिर के आऊंगा इतनी बार यहीं देखूंगा, इतनी बार मेरी आंखें सिर्फ और सिर्फ प्रिसाइज मूवमेंट पर होंगी, मेरी ब्लॉकिंग यही होगी, बराबर, ठीक है।
अब नेक्स्ट पॉइंट, आखिरी पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। ये आखिरी पॉइंट क्या कहता है कि भाई आखिरी पॉइंट कहता है कि यूज योर रियल इमोशन। अब ये बहुत बहुत बड़ी मिथ्य और चैप्टर फैला हुआ है। लोग कहते हैं कैमरे पर इमोशन कैसे रखे जाएं, ये सवाल तुम्हारे अंदर भी आता होगा, है ना। अब रियल इमोशन, तो उसके लिए तुम्हें पहले फाइंड आउट करने पड़ेंगे तुम्हारे रियल इमोशन है कौन से, तो तभी तुम रियल इमोशन को क्या है मिक्स कर पाओगे उस किरदार के इमोशन के साथ में। वरना क्या दिखेगा, वरना इमोशन क्या है फेक दिखाई देगा, क्योंकि वो तुम्हारा जो टोन जो तुम पकड़ लेते हो रोते समय, अरे तुम मुझे छोड़ के, ये फेक टोन है, ऐसे तुम्हारा टोन आता ही नहीं है। और इमोशन का सीधा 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 जो आ, संपर्क है या इमोशन का जो डेवलपमेंट है वो सेंसेस समझ लो, सेंसेस पांच सेंसेस से डेवलप होते हैं। दूसरा ब्रीदिंग। ये दो ऐसे चैप्टर हैं कि जिस दिन मैं तुम्हारे साथ में काम करूंगा तुम्हारा साथ में ये इमोशन का गेम ही खत्म कर दूंगा। तुम इमोशन तुमसे बेहतर कोई नहीं निकाल पाएगा, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं। कारण है यार, मैं इमोशन नहीं सिखा सकता, लेकिन मैं तुम्हारे अंदर है यार इमोशन, कौन तुम्हें एक्टिंग सिखा सकता है, मैं कोई भी नहीं सिखा सकता है, सब कुछ तुम्हारे अंदर है, बस खोज के मैं बस तुम्हारे अंदर से वो कहते ना, चाहे सीधी उंगली से घी निकले चाहे टेढ़ी उंगली से निकले, मैं खोज के ला के तुम्हें दिखा दूंगा कि भाई ये है तुम्हारा रियल इमोशन, इसको यूज करो। जैसे तुम रियल इमोशन को यूज करोगे तो क्या होगा, वो जो तुम डायलॉग बोल रहे हो वो बहुत नेचुरल निकलेंगे। फर्जी इमोशन मत पेलो, फर्जी दिखाने के लिए इमोशन मत करो। नहीं आ रहा कोई दिक्कत नहीं, मत करो, नॉर्मल बोल दो लाइनों को, बहुत अच्छी जाएगी, बहुत अच्छी जाएगी। कोई भी लाइन बस बोल दो, नॉर्मल बोल दो। दिक्कत तो मेरे दोस्तों ये है कि नॉर्मल भी नहीं बोला जाता है, ठीक है। I hope most important point समझ में आए होंगे। और भी पॉइंट है क्योंकि कैमरा अपने आप में बहुत बड़ा चैप्टर है यार, है ना। पॉइंट समझ में आए होंगे आपको कि मैं क्या बताएं एक एक चीज, मुझे लगता है यार तुम्हें वैल्यू मिली होगी, मतलब तुम्हारा जो जितने टाइम मैंने लिया है ना, ये तुम्हारा बिल्कुल यूटिलाइज करके तुम्हें भेजा है मैंने आज, है ना। तो अगर तुम्हारा टाइम यूटिलाइज हुआ, एक ऐसी इंफॉर्मेशन तुम तक पहुंची है जो शायद तुम्हें पहली बार मिली है। देखो यूनिकनेस तो है, ये बात तो मैं भी जानता हूं क्योंकि ये मेरा क्राफ्ट है, ये मेरी रिसर्च है। तुम्हारे काम में जरूर कहीं ना किसी ना किसी पॉइंट पर जरूर आएगी अगर ठीक से करोगे। अगर वीडियो अच्छी लग रही है, तुम्हें लग रहा है कि यार वीडियो में कृष्णा सर आपने जो बताया वो कहीं नहीं बताया, तो तुम्हारा हक बनता है क्या करना, सब्सक्राइब कर दो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, नए नए क्वेश्चन पूछो, जरूर बताऊंगा मैं यार दोस्त। आप मुझसे जुड़ सकते हैं इंस्टाग्राम पर, ठीक है, Natyaved के साथ में जुड़ सकते हैं। मेरी आईडी है at the rate Takish underscore double two, Natyaved की है at the rate Natyaved theatre करके, वहां पर नई नई अपडेट्स आती रहेंगी आपके लिए, है ना। काम करेंगे यार। देखो मैं वर्कशॉप भी करता हूं, मैं पेड वर्कशॉप भी करता हूं, मैं फ्री वर्कशॉप भी करता हूं। फ्री वर्कशॉप करने का पीछे कारण मेरा क्या होता है कि यार बच्चे को सही गाइडेंस दे दो, वो चीजें बता दो पहले दिन ही। मैं अपनी फ्री वर्कशॉप पे भाई पहले दिन ही वो वो चीजें बता देता हूं जो तुम दो साल बाद भी नहीं सीख पाओगे। उसके पीछे कारण क्या यार, मैं बता दूंगा, मुझे भी पता है कि एक दिन में नहीं आएंगी, मैं भी मानता हूं, लेकिन सबकॉन्शियस माइंड में तो चले जाएंगे वो, ऐसे ऐसे टेक्निक और टूल सबकॉन्शियस माइंड में तो चले जाएंगे। कम से कम जब वो तुम करोगे तो तुम्हें ऐसा तो नहीं लगेगा अरे यार ये क्या हो रहा है, नहीं, है ना। सेम अब वर्कशॉप मैं करता हूं, मैं टॉपिक उठाऊंगा, रिसर्च करवाता हूं, भाई तुम तो यार तब भी थोड़े बहुत सही हो, मैंने तो डिप्रेशन वाले लोगों को यार एक्टिंग सिखा दी है, सिखा नहीं दी है मुझे, यहां पर माफ करना, गलती हो गई, माफ करना यार, हाँ ठीक है, क्या सिखा नहीं दी है, क्या कर दिया है, रिसर्च करवा दिया है। बहुत एक बेहतरीन स्टूडेंट है मेरा जो इस समय बहुत अच्छा काम कर रहा है यार। वो जब मेरे पास आया तो डिप्रेशन में था, आज इतना बेहतरीन काम कर रहा है, मुझे लगता है यार ये बंदा तो मुझसे भी आगे है यार। ठीक है, तो I hope मजेदार लगा होगा ये टॉपिक। तो भाई अगली वीडियो पर अपना प्यार बनाते रहें, मेरे साथ में प्यार अपना जरूर बनाए, प्यार की बहुत जरूरत है ना, तो अपना प्यार जरूर बना के रखो। Love you all, pack up.